नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आप लोगों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, एक बहुत बड़ी जो है कि खबर निकल कर आ रही है। तो आइए इसको पूरे विस्तार से देखते हैं। उससे पहले आप हमारे वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। आइए हम आपको सीधा खबरों की तरफ ले चलते हैं। जैसा कि हम आपको बता दें कि खबर जो दिखाने जा रहे हैं, ये खबर जो है कि उत्तर प्रदेश से निकल कर आ रहा है। आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। जैसा कि आपको हेडलाइन दिख रहा होगा स्क्रीन पर कि आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को मिलेगी नए सत्र से स्कूली शिक्षा। तो जो भी आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चे हैं उनको जो है कि अब नए सत्र से जो है कि स्कूली शिक्षा दी जाने की यहाँ पे बात कर रही है। सरकार द्वारा जो है कि ये कहा जा रहा है कि अब नए सत्र से जो है कि स्कूली शिक्षा जो है कि आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को दिया जाएगा। तो यहाँ पे अब किस तरह से जो है कि आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को जो है कि स्कूली शिक्षा दी जाएगी, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि प्रदेश के 16 जिलों के आंगनबाड़ी केंद्र में इसी सत्र से शुरू होगी स्कूली शिक्षा। तो ये ऐसा जो है कि 16 जिलों को जो है कि चिन्हित किया गया है, जिस ज़िले में जो है कि आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को जो है कि स्कूली शिक्षा जो है कि इसी सत्र से प्रारंभ करने की बात कही जा रही है। जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा नीचे की उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र में प्रारंभिक शिक्षा की दशा को बेहतर किया जा रहा है। इन आंगनबाड़ी केंद्रों पर भी शुरुआती शिक्षा के लिए आने वाले बच्चों को बच्चों की संख्या बहुत ज़्यादा है और इन बच्चों को बेहतर शिक्षा से वंचित नहीं किया जा सकता है। इसके लिए केंद्र सरकार पहले से ही गंभीरता दिखा रही है, इसलिए नई शिक्षा नीति के नीति में आंगनबाड़ी केंद्रों को प्रारंभिक शिक्षा का दर्जा दिया गया है। तो जैसा कि हम आपको बता दें कि यहाँ बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार जो है कि पहले से गंभीरता दिखा रही है और नई शिक्षा नीति के तहत आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को जो है कि प्रारंभिक शिक्षा जो है कि बेहतर करने के लिए यहाँ पे बात कही जा रही है। आगे यहाँ बताया जा रहा है कि कोरोना महामारी की वजह से आंगनबाड़ी केंद्रों पर नई शिक्षा नीति लागू होने में काफ़ी देर हो चुकी है, लेकिन अब बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से प्रथम चरण में प्रारंभिक प्राथमिक विद्यालय परिषद में चलने वाले आंगनबाड़ी केंद्रों की स्थिति सुधारने के लिए प्रदेश सरकार ने 16 जिलों के के लिए उनतालीस करोड़ रुपए का जो है कि बजट उपलब्ध करा दिया है। तो इस जो है कि उनतालीस करोड़ रुपए का जो है कि बजट उपलब्ध करा दिया गया है, इससे आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को जो है कि बेहतर शिक्षा जो है कि प्रारंभ जो है कि की जा सके और दी जा सके। तो ये यहाँ पे कहा जा रहा है कि 16 जनपदों को जो है कि चिन्हित किया गया है, जिसमें आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को जो है कि नई शिक्षा नीति के तहत जो है कि बेहतर शिक्षा दी जाने की यहाँ बात कही जा रही है, जिसमें मथुरा, आगरा, अमेठी, अमरोहा, औरैया, बांदा, फिरोजाबाद, हाथरस, ललितपुर, महाराजगंज, मैनपुरी, मेरठ, प्रतापगढ़, संभल, संत कबीर नगर और शाहजहाँपुर, इस तरह से ये जो है कि 16 जनपद हैं जिसमें जो है कि बेहतर शिक्षा देने की बात कही जा रही है। और इसमें जो है कि नई शिक्षा नीति के तहत जो है कि अब नई शिक्षा नीति जो है कि लागू की जाएगी आंगनबाड़ी केंद्रों में। यहाँ बताया जा रहा है कि कोरोना महामारी की वजह से जो है कि देर हो चुका है, लेकिन अब जो है कि नए सत्र से जो है कि इसको लागू कर दिया जाएगा और इसमें जो है कि नए शिक्षा नीति के तहत जो है कि पढ़ाई की जाएगी इन आंगनबाड़ी केंद्रों में। तो ये थी आज की बड़ी खबर जो है कि आंगनबाड़ी बहनों के लिए, जो कि हम आपको पूरे विस्तार से दिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।